Hello students, you are most welcome. बच्चों, cpct exam की प्रिपरेशन के लिए हमने लगभग 18 वीडियो कंप्लीट कर लिए हैं और हर वीडियो में लगभग हमने बावन क्वेश्चन कंप्लीट किए हैं। ये वही क्वेश्चन है जो पिछले cpct exam में पूछे जा चुके हैं। आप सभी जानते हैं कि cpct exam में प्रैक्टिकल क्वेश्चन ज़्यादातर फ्रेम होते हैं और इन क्वेश्चन को सॉल्व करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है और इसीलिए हमको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिकल नॉलेज रखने की बहुत ही ज़्यादा आवश्यकता है। अगर आपने इस सीरीज़ को देख लिया, स्टडी कर ली, तो आपको cpct exam में उनचालीस नंबर लाने से कोई भी नहीं रोक सकता। बशर्ते आपको इस टेस्ट के साथ में cpct exam में एक टाइपिंग टेस्ट को भी क्लियर करना होगा। आप सभी जानते होंगे कि बावन नंबर के कंप्यूटर के एमसीक्यूज़ आते हैं और शेष क्वेश्चन नॉन टेक्निकल होते हैं। इस टेस्ट को पास होने के लिए उनचालीस नंबर की आवश्यकता होती है, जिसमें एक हिंदी टाइपिंग या इंग्लिश टाइपिंग किसी भी एक टाइपिंग को आप क्लियर कर लोगे, पास कर लोगे, तो cpct स्कोर कार्ड आपके लिए मायने रहेगा। हम सभी जानते हैं कि cpct का स्कोर कार्ड कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कितना महत्वपूर्ण है। अगर आप चाहते हैं कि इस नवंबर के एग्ज़ाम को आप क्वालिफाई कर ले पहले ही अटेम्प्ट में, तो आप एक काम करना, इस प्लेलिस्ट को पूरा एक बार विजिट कर लेना, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन लगभग 99% आने की पूरी संभावना है। cpct exam में प्रैक्टिकल क्वेश्चन ज़्यादातर पूछे जाते हैं और ये सारे प्रैक्टिकल क्वेश्चन ही है। मेरा दावा है कि अगर आपने ये सारे वीडियो विजिट कर लिए तो आपके उनचालीस नंबर किसी भी हालत में आ सकते हैं। हमें सिर्फ उनचालीस नंबर ही लाना है, क्योंकि हमें इस एग्ज़ाम को मात्र क्वालिफाई करना है। चलिए आज की वीडियो में हम फिर बावन क्वेश्चन कंप्लीट कर लेते हैं और इस प्रकार हमारी यह सीरीज़ पूरी तरह से कंप्लीट होने वाली है। अब आपकी बारी है कि आप कितना एमसीक्यू सॉल्व कर सकते हैं और एमसीक्यू सॉल्व करने का बेस्ट उपाय यही है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिकल पर ध्यान देना होगा, तभी हम इन सारे क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि आपको एग्ज़ाम को क्वालिफाई करना है तो एमसीक्यू सॉल्व करते समय आप पेन पेपर लेकर बैठे, जिससे ये पता चलेगा कि आपका नॉलेज किस टॉपिक पर कम है, जिसकी आप स्टडी कर उस टॉपिक को भी, उस टॉपिक के कॉन्सेप्ट भी क्लियर कर सकें। पहला क्वेश्चन है, सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में गुणन अंकगणितीय ऑपरेटर को निम्नलिखित में से किस प्रतीक द्वारा दर्शाया जाता है? इन्हें ऑप्शन टू स्टार के रूप में दर्शाया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा एम्बेडेड सॉफ्टवेयर आधारित कार्यों का उदाहरण नहीं है? निम्न में से ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो एम्बेडेड सॉफ्टवेयर आधारित कार्यों का उदाहरण नहीं है? Internet browser. कंप्यूटर कीबोर्ड पर जीरो से नौ लेबल वाली कीज को क्या कहा जाएगा?
Number keys, numeric keys. याद रखना, numeric keys, function keys, modifier keys, ये सारी कीज़ के साथ साथ शॉर्टकट और कंप्यूटर सब्जेक्ट से रिलेटेड फुल फॉर्म को आप अच्छी तरीके से रट ले। स्टैंडर्ड कीज़ का भी आप ध्यान रखें, क्योंकि ये जो मैंने आपको बताए हैं की पॉइंट, यहाँ से 10 से 12 नंबर कवर होते हैं। निम्न में से कंप्यूटर के लिए प्राथमिक आउटपुट डिवाइस क्या है? आउटपुट डिवाइस है प्राथमिक आउटपुट डिवाइस मॉनिटर। निम्नलिखित में से कौन सी operating system new technology file system का समर्थन नहीं करती है? विंडोज़ एम ई। देखिए बच्चों, इस एग्ज़ाम का स्कोर कार्ड पाने के लिए हमको कुछ क्वेश्चन तो रटना ही पड़ेंगे, क्योंकि हमें किसी भी हालत में उनचालीस नंबर लाना ही है। कंप्यूटर प्रोग्राम जो कि प्रणाली के संसाधनों का नियंत्रण करते हैं और कंप्यूटर के अंदर के सभी विवरणों को समन्वित करते हैं, उन्हें यूनिक्स में क्या कहा जाएगा? कर्नेल कहा जाएगा, कर्नेल। ऐसी कौन सी कंप्यूटर मेमोरी है जो कंप्यूटर के इनपुट या आउटपुट चैनलों के प्रयोग के बिना किसी कंप्यूटर के सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के लिए पहुंच योग्य है? Primary storage. निम्नलिखित में से कौन सी कंप्यूटर पीढ़ी कृत्रिम बुद्धिमत्ता की अवधारणा का उपयोग करती है? कौन सी कंप्यूटर पीढ़ी कृत्रिम बुद्धिमत्ता की अवधारणा का उपयोग करती है? पांचवी पीढ़ी। बच्चों, ये जो सीरीज़ है 1000 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ की, इसमें किसी प्रकार का डिस्क्रिप्शन नहीं है, इसमें हमें सिर्फ एमसीक्यूज़ ही सॉल्व करना है। कायिक मतलब शारीरिक या व्यवहार संबंधी विशेषता के आधार पर जीवित व्यक्ति की पहचान के लिए आमतौर पर काम में ली जाने वाली यंत्र रचना कौन सी है? बायोमेट्रिक उपकरण। ब्लू रे डिस्क का तरंगदैर्ध्य कितना होता है? ब्लू रे डिस्क का वेवलेंथ कितना होगा? 405 एनएम। कंप्यूटर के सीपीयू में लॉजिकल यूनिट का क्या काम होता है? कंप्यूटर के सीपीयू में लॉजिकल यूनिट का क्या काम होता है? संख्याओं की तुलना करना।
ब्लॉग एक प्रकार का क्या है? ब्लॉग एक प्रकार का वेबसाइट है। निबल इंटरलीविंग या बहुसंकेतन मतलब मल्टीप्लेक्सिंग में तीव्र चैनल पर बहुसंकेतक सिग्नल के लिए इनपुट के रूप में एक लोअर स्पीड चैनल लिया जाता है। निबल। चुंबकीय क्षेत्र का उपयोग करने वाली एक गैर इनवेसिव इमेजिंग तकनीक क्या कहलाती है, जो रोग का पता लगाने, निदान और उपचार की निगरानी हेतु उपयोग की जाने वाली तीन आयामी विस्तृत संरचनात्मक छवियों का उत्पादन करती है? चुंबकीय अनुनाद इमेजिंग एमआरआई। वास्तविक रंग उत्पन्न करने के लिए ग्राफिक्स कार्ड की कलर डेप्थ कितनी होती है? वास्तविक रंग उत्पन्न करने के लिए ग्राफिक्स कार्ड की कलर डेप्थ 24 बिट होना चाहिए, 24 बिट। एमएस वर्ड में कैरेक्टर जो आधार रेखा से ऊपर उठा होता है और छोटा होता है उसे क्या कहा जाता है? उसे सुपर स्क्रिप्ट कहा जाता है, सुपर स्क्रिप्ट। आपके कंप्यूटर को अन्य कंप्यूटरों या फिर इंटरनेट से जोड़ने में मदद करता है नेटवर्क इंटरफेस कार्ड। याद रखना, नेटवर्क इंटरफेस कार्ड से हम कंप्यूटर को अन्य कंप्यूटरों या फिर इंटरनेट से जोड़ सकते हैं। कौन से ऑप्शन की वजह से ज़्यादा ऊर्जा की खपत वाले हिस्से जैसे कि मॉनिटर या हार्ड ड्राइव बंद पड़ जाते हैं? स्टैंड बाय मोड की वजह से। सी प्लस प्लस एक प्रोग्रामिंग भाषा है जो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग को सपोर्ट करती है। ये किसके द्वारा विकसित की गई? याद रखना, ये बजेन स्ट्रास्ट्रुप के द्वारा की गई। नाम फिर से पढ़े, बजेन स्ट्रास्ट्रुप की वजह से। कंप्यूटर सुरक्षा के संदर्भ में ए एन आई का पूर्ण रूप क्या होगा? Automatic number identification. A N I का पूर्ण रूप होगा automatic number identification. Video file को सेव करने के लिए किस फाइल फॉर्मेट का उपयोग किया जाता है?
Dot A V I, dot A V I. बच्चों cpct के एग्ज़ाम में ये एक्सटेंशन बहुत ज़्यादातर पूछे जाते हैं, इनको आप अच्छे से ध्यान रखना। जब हम अपना कंप्यूटर शुरू करते हैं तो चलने वाला पहला सॉफ्टवेयर कौन सा होगा? Basic input output system B I O S. M S Word में मेनू बार में प्रिंट विकल्प कहाँ स्थित होता है? एम एस वर्ड में मेनू बार में प्रिंट विकल्प कहाँ स्थित होता है? सेकेंड ऑप्शन फाइल के अंदर प्रिंट। cpct के एग्ज़ाम में M S Word, M S Office, PowerPoint, इसमें जितने भी फंक्शन है इन सारे फंक्शन को आप अच्छे से चला लें, इसका नॉलेज आप अच्छे से रखें। अगर आप को ये सब चलाते आ जाता है तो यकीन मानिए आपके 25 से 30 नंबर कहीं भी किसी प्रकार से कहीं नहीं जाते हैं। प्रिंटर को संयोजित करने के लिए निम्न में से कौन सा इंटरफेस नहीं है? प्रिंटर को संयोजित करने के लिए निम्न में से कौन सा इंटरफेस नहीं है? Fibre optics. निम्नलिखित में से कौन सा लाइन प्रिंटर है? निम्न में से कौन सा लाइन प्रिंटर है? Drum printer. निम्नलिखित में से कौन सा सबसे छोटा दृश्य तत्व है जिसे डिजिटल डिस्प्ले डिवाइस पर प्रदर्शित या निरूपित किया जा सकता है? पिक्सेल। कंप्यूटर किस पीढ़ी में वैक्यूम ट्यूब का उपयोग करते हैं? वो पीढ़ी है पहली पीढ़ी। कंप्यूटर की जितनी भी जनरेशन है वो सारी जनरेशन में क्या-क्या उपयोग हुआ है, क्या इस्तेमाल हुआ है, वो सारा आप ये सीरीज़ को ध्यान रखना। यहाँ से एक प्रश्न होता है। डिफ़ॉल्ट प्रिंटर क्या है? डिफ़ॉल्ट प्रिंटर क्या है? यदि उपयोगकर्ता द्वारा किसी अन्य प्रिंटर को निर्दिष्ट न किया गया हो तो यह प्रिंटर सभी कार्यों का मुद्रण करता है। प्रिंटर एक प्रकार का उपकरण है। प्रिंटर एक आउटपुट उपकरण है।
रेड हैट एंटरप्राइज लिनक्स में निम्नलिखित में से दो पार्टीशन अनुशंसित पार्टीशन होते हैं। रूप और स्वैप। रूप और स्वैप। निम्न में से कौन सा संचार प्रोटोकॉल है जो वेब आधारित जानकारी को एक्सेस करने वाले प्रत्येक कंप्यूटर द्वारा उपयोग किए जाने वाले मानक को सेट करता है? H T T P. H T T P का फुल फॉर्म आप सर्च करें। कंप्यूटर पर रन किए जाने वाले प्रोग्राम को वास्तव में रन करने से पहले निम्न में से किस मेमोरी में स्थानांतरित किया जाता है? कंप्यूटर पर रन किए जाने वाले प्रोग्राम को वास्तव में रन करने से पहले प्राथमिक मेमोरी में रन करवाया जाता है, स्थानांतरित करवाया जाता है। अगला प्रश्न है, अधिकांश मेल प्रोग्राम ईमेल में स्वचालित रूप से निम्नलिखित में किन दो भागों में पूरा करते हैं? From and date. सार्वजनिक डोमेन कार्यों की एक लाइब्रेरी है। सार्वजनिक डोमेन कार्यों की एक लाइब्रेरी है। विकी सोर्स। एम एस दो हज़ार तेरह, एम एस वर्ड दो हज़ार तेरह डॉक्यूमेंट में किस विकल्प का उपयोग करके कोई शीर्षक को जोड़ सकता है? Styles. Styles. M S PowerPoint 2013 में होम टैब में निम्न में से कौन सा अनुभाग मौजूद नहीं है? लिस्ट। ये सारे क्वेश्चन आप अच्छे से पढ़ लेना, अच्छे से रट डालना। यही क्वेश्चन है जो cpct exam में पूछे जाते हैं, पूछे जा चुके हैं और पूछे जाएंगे। एम एस एक्सेल में डोनट चार्ट में मामले में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत होगा? इसका उपयोग स्टॉक की कीमतों में उतार चढ़ाव को दर्शाने के लिए किया जाता है। यह पूरी तरह से गलत है। एम एस वर्ड आपको पेज आकार बदलने के लिए विकल्पों को सेट करने हेतु दो तरीके प्रदान करता है, रिबन मेनू और किसके माध्यम से? डायलॉग बॉक्स के माध्यम से। लाइन स्पेसिंग से आप क्या समझते हैं?
यह प्रत्येक टेक्स्ट लाइन के आधार रेखाओं के बीच की दूरी को संदर्भित करता है। निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर द्वारा एक निर्दिष्ट कार्य को करने के लिए कंप्यूटर प्रोग्रामिंग भाषा का उपयोग करके लिखे गए निर्देशों का एक क्रम है? Computer program. Show markup की सूची में सभी समीक्षकों के लिए सभी चेक बॉक्स को चुनने या क्लियर करने के लिए एम एस वर्ड 2016 में फीचर पर क्लिक करेंगे, वह फीचर कौन सा होगा? All reviewer. M S Word 2013 में कॉलम ड्रॉप डाउन मेनू में किस विकल्प पर क्लिक करके हम कॉलम के स्पेसिंग को मैनुअल रूप से चुन सकते हैं? More column. Rebecca M S Word 2003 document पर काम कर रही है। कॉलम के बीच में गटर को इनेबल करने के लिए उसे पेज लेआउट टैब से किसे चुनना होगा? कॉलम। निम्नलिखित में से कौन सा एक सॉफ्टवेयर है जिसका उपयोग कंप्यूटर प्रोग्राम लिखने के लिए किया जाता है? Text editor. निम्नलिखित में से कौन सा एक वर्ड दस्तावेज का नाम प्रदर्शित करता है? टाइटल बार एक वर्ड दस्तावेज का नाम प्रदर्शित करता है। ये सारे क्वेश्चन आप अच्छी तरह से रट लें क्योंकि ये cpct exam के अनुसार रामबाण है। इसके अलावा आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की भी प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसके लिए भी ये सीरीज 100% काम के हैं, क्योंकि ये कंप्यूटर सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ही ये सारे क्वेश्चन फ्रेम हुए हैं। आप इंटरनेट ब्राउज़र के प्रदर्शन को बेहतर बनाने के लिए क्या करेंगे? कुकीज़ और इंटरनेट अस्थायी फाइलों को अक्सर साफ मतलब क्लियर करेंगे। एम एस एक्सेल में कौन सा ऑप्शन है आभारित क्रॉस टेबुलेशन को जल्दी बनाने के लिए उपयोगी है? Pivot tables. निम्न में से कौन सा आमतौर पर सुपरस्क्रिप्ट के रूप में स्वरूपित नहीं होता है? आइकन। निम्नलिखित कथन को ध्यान से पढ़ें और उपयुक्त विकल्प को चुनें। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में दो या अधिक कंप्यूटरों से जुड़े वीडियो कैमरे का उपयोग शामिल है। ये एक सही ऑप्शन है। एक सर्किट बोर्ड जिसके माध्यम से कंप्यूटर के सभी घटक संचार करते हैं क्या कहलाता है?
मदरबोर्ड। बच्चों, अभी तक हमने जितने भी क्वेश्चन कंप्लीट किए हैं, लगभग हमने 900 से ज़्यादा क्वेश्चन एमसीक्यूज़ के रूप में कवर कर लिए हैं। अगर आपने ये सारे क्वेश्चन पढ़ लिए, सीरीज़ को देख लिया, विजिट कर लिया, तो मेरा यकीन मानना आपको cpct की तैयारी में और ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। आप भी जानते हैं कि अगर आपने 900 एमसीक्यू सॉल्व कर लिए तो कम से कम आप 15 से 20 क्वेश्चन तो इजीली कवर कर ही लोगे। इसके अलावा जो नॉन टेक्निकल पोर्शन होता है उसको भी आप थोड़ा सा व्यवस्थित स्ट्रॉन्ग बना लेना। इसके अलावा जितने इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं जैसे कि शॉर्टकट की, फंक्शन की और जो भी स्टैंडर्ड शॉर्टकट की है, फिर input output device, full form, ये जितने भी क्वेश्चन हैं इन सारे क्वेश्चन को आप अच्छी तरीके से इन सारे टॉपिक को भी कवर कर लेना, जिससे कि हम इस एग्ज़ाम में पास हो सकें। मैंने अपनी ओर से पूरी कोशिश करी है कि मैं आपको 1000 एम सी क्यूज़ प्रोवाइड कर दूं। मैंने अपनी तरफ से 100% दे दिया है। अब आपकी बारी है कि आप कितना अचीव कर सकते हैं। थैंक यू सो मच। पढ़ते रहिए, ऑल द बेस्ट, आप होंगे कामयाब।